करन महरा इन दिनों अपनी निजी जिन्दगी को लेकर बहुत जादा सुर्खियों में बने हुए हैं हाली में आक्टर की पत्नी निशारावल के साथ मारपीट के आरोप में जेल की हवा उन्हें खानी पड़ी लेकिन अब करन बेल पर बाहर आ चुके हैं वहीं अब आक्टर का एक वीडियो बहुत वाइरल हो रहा है जिससे पता चलता है कि सीरियल में काम करने से पहले करन एक फूड आउटलेट में काम करते थे और पहतरीन पिज़ा भी बनाते थे जी हाँ आपको बता दे कि करन महरा ने साल 2009 में सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है कि जरिये अपने आक्टिंग करियर की शिर्वात की थी लेकिन इससे पहले वो फूड आउटलेट में काम कर चुके हैं आक्टर बारवी की परिक्षा देने के बाद पिज़ा बनाया करते थे आक्टर ने दिल्ली के नेशनल इंस्टिचूट और फैशन टेकनलोजी के फैशन डिजाइनिंग का कोर्स किया है और वो एक फैशन डिजाइनर बनना चाहते थे लेकिन किसमत को कुछ और ही मनजूर था और करन आक्टर बन लोगों की दिलों पर च्छा गए जे हाँ आपको बता दे कि करन मेरा ने खुद अपने ओफिशल इंस्टिग्राम एकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो स्वाधिस्ट पिज़ा बनाते हों देखे जा रहे हैं आपको बता दे किसके साथ ही आक्टर वीडियो में कहते हैं कि शायद ही वे बात आप सब को ना पता हो लेकिन मैं बता दूं कि आक्टिंग से पहले मैं डॉमिनोस पिज़ा में बतोर समर ट्रेनी काम कर चुका हूँ ये काम मैंने बार्वी की परिक्षा देने के बाद शुरू किया था साथ ही उन्होंने कैप्षिन में लिखा है कि मेरी बार्वी कक्षा के ठीक बात डॉमिनोस में मैं एक समर ट्रेनिंग से लेकर पिज़ा बनाने की कला सीखने के तक आज मैंने कभी पीछे मुड़ कर देखता हूँ और मैं हसूस करता हूँ कि मैंने जो कुछ भी सीखा है उसने मुझे बहुत कुछ सिखाया बता दे कि आक्टर करन महरा और नातिक के रोल में बहुत हेट रहे हैं और आपको बता दे कि बिग बॉस टैन और नचबल यह फाइव में भी वह नजर आ चुके हैं जो यहां तो यह वीडियो आप भी देखे कि किस तरीके से वो पिज़ा बनाते हैं दिखाई दे रहे हैं लेकिन यह पिज़ा नहीं आगे से रपोर्ट में यहां तो आपने देखी अभी यह वीडियो जियां आपने देखा कि किस तरीके से करन मेरा पिज़ा बनाते में दिखाई दे रहे हैं आपकी क्या राए है कमेंड बॉक्स में बताईए जोड़े रही है हमारे साथ नेक्स नाइन नियूस से सुर्भी करिपोर्ट ग्भी करिपोर्ट